सुप्रभात। कक्षा दूसरी, विषय हिंदी, उपविषय पाठ सात, नाम वाले शब्द, संज्ञा। पुस्तक का नाम नई गुलमोहर, हिंदी व्याकरण, व्याख्यान एक। इस व्याख्यान में हम पूरे पाठ की चर्चा करेंगे। अर्थात इसी व्याख्यान के आधार पर आप संज्ञा के बारे में, नाम वाले शब्द के बारे में आसानी से समझ जाएँगे। तो जाने कि नाम वाले शब्द क्या होते हैं। पहले आप इस चित्र को देखिए। इसमें दो मित्र बैठे हैं और दोनों बातचीत कर रहे हैं। इस मित्र का नाम है रोहन, इस मित्र का नाम है नमन। रोहन कह रहा है, इंडिया गेट दिल्ली में है, क्या आपको पता है? तो इसने बोला, नमन ने बोला हाँ और गेटवे ऑफ़ इंडिया मुंबई में है। तो यहाँ इंडिया गेट, दिल्ली और यहाँ गेटवे ऑफ़ मुंबई, ये किसकी बात कर रहे हैं? ये जगह की बात कर रहे हैं। तो ये नाम है India Gate, Delhi, Gateway of India, Mumbai, ये किसी न किसी का नाम है। तो इन्हीं नाम के वाले शब्दों के बारे में हम जानेंगे किस प्रकार के नाम होते हैं। तो देखिए, नाम वाले शब्दों को ही संज्ञा शब्द कहा जाता है। संज्ञा कुछ अलग नहीं है, जो भी नाम वाले शब्द होते हैं उन्हें ही संज्ञा कहा जाता है। तो क्या है? नाम वाले शब्दों को ही संज्ञा शब्द कहा जाता है। नाम कई प्रकार के होते हैं। आइए कुछ नाम वाले शब्दों के बारे में जानते हैं। अब आप जानना चाहेंगे कुछ नाम वाले शब्द तो जानें। पहला, व्यक्तियों के नाम। जैसे इसका नाम है आर्यन। अगर आप बोलोगे लड़का इधर आ, लड़का इधर आ, तो क्या पता चलेगा कौन सी लड़की की बात आप कर रहे हैं। तो अगर आप बोलेंगे आर्यन इधर आओ, तो आर्यन को पता चल जाएगा कि आप इसे बुला रहे हैं। तो व्यक्तियों के नाम में नाम जिसको नाम से बुलाया जाता है वह है आर्यन। ऐसी लड़की के नाम दे दे रखा आहाना, दादी, दादा। तो ये सब क्या हैं? आर्यन, आहाना, दादी, दादा, ये क्या है? व्यक्तियों के नाम है ये, किसी भी का।
पशु, पक्षी और कीट पतंगों के भी नाम होते हैं, जैसे हाथी, कोयल, मक्खी, तितली। अगर हम इन चित्रों को देखकर इनके नाम ना हो तो फिर आप जानेंगे कि ये कौन है, नहीं ना? तो इसको चित्र के आधार पे आपने नाम को जाना, ये है हाथी है, यह चित्र को देखकर जाना कि ये कोयल है, और इस चित्र को देखकर जाना यह मक्खी है, इस चित्र को देखकर जाना तितली है। तो आपने देखा कि इनके भी नाम होते हैं, चाहे पशु है, चाहे पक्षी है, चाहे कीट पतंग है, तो भी उनके भी कोई ना कोई नाम अवश्य होते हैं। ऐसे ही वस्तुओं के नाम। अब आप सोचेंगे वस्तुओं के नाम क्या होते हैं, जिसका हम किसी ना किसी काम में प्रयोग करते हैं। जैसे बल्ला खेलने के लिए हम प्रयोग करते हैं तो ये वस्तु है। लैपटॉप जिसमें हम काम करते हैं या कुछ कार्टून देखते हैं, कुछ भी करते हैं, तो ये भी क्या है, हम देखने के लिए, काम करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो ये क्या है, वस्तु है। अलमारी, अलमारी में कपड़े रखते हैं, सामान रखते हैं कुछ ना कुछ, तो ये भी हमने क्या किया, इस्तेमाल किया किसी ना किसी काम में, तो यह भी क्या हुआ, वस्तु। तो वस्तु क्या हुए, जिसका हम किसी ना किसी काम में प्रयोग करते हैं। अगला देखिए, स्थानों के नाम, जिसमें हम जाकर घूमने जाते हैं, है ना, या अपनी एक जगह से दूसरे जगह पर जाने को स्थान कहा जाता है। जैसे आप पुस्तकालय में जाते हैं किताब लेने के लिए, तो ये हमारा क्या स्थान। जंगल में जाते हैं, ठीक है, घूमने के लिए, जैसे कई बार जंगल में जाते हैं, तो ये भी क्या है स्थान। खाने पीने के लिए आप कहाँ जाते हैं, रेस्टोरेंट में जाते हैं, तो ये भी स्थान। ऐसे ही आप स्कूल जाते हैं तो अभी वो क्या आप अपनी जगह से दूसरी जगह पे जा रहे हैं ना, तो अपनी जगह से कहीं दूसरी जगह पे जाते हैं तो वह स्थान होता है। अब आप स्कूल से घर जाते हो तो घर क्या है, घर भी एक स्थान है। तो आपको आसानी से समझने के लिए स्थान क्या होते हैं, जहाँ पर आप जाकर कुछ अपने काम की चीजें लेते हैं, जैसे कुछ किताबें ली हैं, या आप घूमने के लिए गए, या अपने खाने पीने के लिए गया, तो स्थान वह जगह है जहाँ आप कुछ ना कुछ कार्य करने के लिए जाते हैं।
इनके अलावा नीचे दिए गए संज्ञा शब्दों को भी देखिए, जैसे महीनों के नाम, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जिससे आप जानेंगे ना कि आपका जो जन्मदिन है कौन से महीने में आता है तो उनके भी नाम होते हैं। दिनों के नाम, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, वीरवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। अगर दिनों के नाम ना हो तो आपको कैसे पता चले आज कौन सा है? और आप तो रविवार का इंतज़ार करते हैं जिससे आप अपना खेल कूद करें। बाकी दिन भी करते हैं, लेकिन रविवार को तो आपकी स्कूल की छुट्टी भी रहती है तो आप इस दिन को याद भी करते हैं कब आएगा रविवार। तो दिनों के भी इस प्रकार नाम होते हैं। इसी प्रकार पहाड़ों के भी नाम होते हैं, जैसे हिमालय, विंध्याचल, सतपुड़ा, इस प्रकार और भी होते हैं। नदियों के नाम जैसे गंगा, यमुना, कावेरी, इस प्रकार अन्य और नाम होते हैं। इसी प्रकार इमारतों के नाम, इमारत जो बड़ी बड़ी इमारतें होती हैं, जैसे कुतुब मीनार, ताजमहल, अक्षरधाम आदि। तो आपने जाना कि नाम किसी न किसी के अवश्य होते हैं तो नाम वाले शब्दों को ही संज्ञा कहते हैं। तो हमने क्या सीखा? सभी का कोई ना कोई नाम होता है। तो हमने सीखा सभी का कोई ना कोई नाम होता है। किसी व्यक्ति का हो चाहे वस्तु जिसका हम इस्तेमाल करते हैं काम में, स्थान जहाँ हम कहीं जाकर कुछ भी करते हैं, आदि के नाम को ही संज्ञा कहते हैं। संज्ञा क्या है? किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को ही संज्ञा कहते हैं। तो बच्चों, आज आपने संज्ञा विषय के बारे में अच्छी रीति जान लिया होगा। तो आपका इस व्याख्यान का गृह कार्य रहेगा। सोच कर लिखिए। दो व्यक्तियों के नाम, कोई भी दो व्यक्ति हो, दो वस्तुओं के नाम को, दो स्थानों के नाम को, दो नदियों के नाम को, दो पर्वतों के नाम को लिखोगे। कोई भी जो आपको समझ आ रहा है उसे सोच कर लिखना। पर वह व्यक्ति क्यों, व्यक्तियों के नाम के सामने व्यक्तियों के नाम, वस्तुओं के नाम के सामने वस्तुओं के नाम लिखना, स्थानों के नाम के सामने स्थानों की जगह नाम लिखना, नदियों के नाम की जगह नदियों के नाम लिखना, पर्वतों के नाम की जगह पर्वतों के नाम लिखना।
संज्ञा शब्दों के सामने सही का निशान लगाइए। जो संज्ञा शब्द है उसके सामने सही। नेहा देखो क्या ये संज्ञा है, अर्थात नाम वाला शब्द है या नहीं? हमारा है, घर है या नहीं? लीची है या नहीं? इन है या नहीं? हमें क्या कोई नाम है या नहीं देखेंगे? अलमारी कोई नाम है या नहीं देखेंगे? तो आपको इन्हें देखना है, जो नाम वाले शब्द हैं उनके सामने सही लगाना, जो नाम वाले शब्द नहीं है उनके सामने कुछ भी निशान नहीं लगाना। कल पाठ छह शब्द में गृह कार्य जो दिया था उसके हल को जानते हैं। प्रश्न एक था, ध्वनियों को जोड़कर शब्द बनाइए। च ई को जोड़ के बना ची, ड ई को जोड़ के बना डी, य अ को जोड़ के बना या, तो शब्द बना चिड़िया। इसी प्रकार छ ए को जोड़ के बना छ, त ए को जोड़ के बना त, र ई को जोड़ के बना री, तो शब्द बना छतरी। मैं ओ को जोड़ के बना मो, र ए को जोड़ के बना र, तो बना शब्द मोर। क ई को जोड़ के बना की, त आ को जोड़ के बना ता, ब ए को जोड़ के बना ब, तो शब्द बना किताब। चिड़िया, छतरी, मोर, किताब। मुझे आशा है आपके भी यह प्रश्न का उत्तर सही होगा। अब हम दूसरे प्रश्न के उत्तर को जानते हैं। दूसरा प्रश्न था, सही वाक्य के सामने सही का निशान तथा गलत वाक्य के सामने गलत निशान लगाइए। पहला था, ध्वनियों के प्रत्येक मेल को शब्द कहते हैं। नहीं, गलत। शब्द बनाने में स्वर और व्यंजन ध्वनियों का मेल होता है। इसमें स्वर और व्यंजन दोनों ध्वनियों के मेल होता है, तो ये सही है। वाक्यों में हम शब्दों का प्रयोग करते हैं, ये वाक्य भी सही है। अगला है, शब्द का कोई ना कोई अर्थ होना जरूरी है। बिल्कुल हाँ, शब्द में अगर अर्थ ही ना हो तो वह शब्द ही नहीं कहलाता, तो यह भी वाक्य सही है। धन्यवाद। तो मुझे आशा है आपने अवश्य किया होगा।